नमस्कार दोस्तों, tiwary classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में ignou के एमएचडी प्रोग्राम के सब्जेक्ट mhd 3 का ही दूसरा खंड प्रारंभ करने जा रहे हैं। पहले खंड में तीन इकाई था जो गोदान से संबंधित था। अब ये दूसरा खंड का पहला इकाई है धरती धन ना अपना, दलित जीवन की त्रासदी के संदर्भ में। तो यह है इकाई, और इसके अंतर्गत जो हमें पढ़ना है तो मुख्यतः तीन टॉपिक पढ़ना है। तीनों ही टॉपिक काफ़ी इम्पोर्टेंट है। पहला जो टॉपिक है वो है धरती धन न अपना का कथा सूत्र, या फिर आप बोल सकते हैं कि इसका समरी, इसका सारांश बहुत महत्वपूर्ण है। ये समझ लेंगे तो ये जो इकाई चार है और फिर आगे इकाई पाँच, ये दोनों ही आप खुद से सोच के भी लिख सकते हैं। तो पहले सारांश जानना बहुत ही ज़रूरी है। वैसा ही अगला पॉइंट हम लोग देखेंगे कि धरती धन न अपना में अंकित दलित जीवन के पहलू, काहे कि ये दलित समाज को आधार बना के ये उपन्यास लिखा गया है, ठीक है। और इसका जो अंतिम टॉपिक है वो है दलित जीवन त्रासदी के संदर्भ। हो सकता है कि इस इकाई का दो वीडियो बन जाए। पहला, आज के इस वीडियो में हम लोग पहला दो टॉपिक को कवर करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में लास्ट वाला टॉपिक कवर करेंगे, काहे कि लास्ट वाला टॉपिक भी काफ़ी बड़ा है और काफ़ी इम्पोर्टेंट भी है। तो सबसे पहले हम लोग जो समझ लेंगे कि क्या है इसका कथा सूत्र, या फिर बोल सकते हैं कि क्या है इसका सारांश। सारांश को जानना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि धरती धन न अपना ये जो उपन्यास है ये Jagdish chandra के द्वारा लिखा गया है, है ना। तो Jagdish chandra के द्वारा लिखा गया पंजाब राज्य के दोआबा क्षेत्र के दलितों, विशेष करके जो चमार जाति है ना, तो उन्हीं के उत्पीड़न, शोषण, अपमान वो वेदना को चित्रित किया है। अर्थात सीधे सीधे ये समझा जा सकता है कि दलितों का जो समस्या है उसको इसमें चित्रित किया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले जो इनका जो प्रमुख पात्र है, इस उपन्यास के प्रमुख पात्र हैं, उनका नाम हम लोग अगर समझ लेंगे तो जानने में सुविधा होगा, है ना। तो सबसे पहले kali जो इसका नायक है, ठीक है, तो kali हो गया इस उपन्यास का नायक, ठीक है, जो कि छः साल पहले अपने गांव से कानपुर चला गया था मजदूरी करने के लिए, काहे कि गांव में उसको खाना पीना भी ठीक से नहीं मिल रहा था। उसके माँ पिताजी पहले ही मर चुके थे, है ना, चाचा भी मर गए थे, चाची के पास वो रहता था, तो बहुत दिक्कत था, खाना पीना मिलता नहीं था, इसीलिए वो जाके कानपुर गया। और फिर छः साल बाद कानपुर से मजदूरी करके कुछ पैसे लेके गांव लौटता है और वहाँ से ही क्या होता है, उपन्यास में एक अच्छा मोड़ आता है, ठीक है। तो ये हो गया kali इस उपन्यास का नायक, ठीक है। वैसे ही jyano, ठीक है, तो jyano इसको आप नायिका बोल सकते हैं, है ना, जो kali से प्रेम भी करती है, है ना। आगे जाके jyano का ये चौधरियों से लड़ते हुए या समाज से लड़ते हुए अंत में इसकी मृत्यु भी हो जाती है, या आप कह सकते हैं कि इसे मार दिया जाता है। ये हो गया दो पात्र। वैसे ही जो हम लोग पढ़ेंगे mangu chamar, है ना, तो mangu chamar ये है jyano का भाई, ठीक है। वैसे ही kali के जो पिताजी, ऐसे ज़्यादा उनका रोल नहीं है, उनका नाम था मारवा, जो एक पहलवान थे, लेकिन असमय ये भी क्या है, माने इनका भी मृत्यु हो गया था, ये हो गया। वैसे ही छज्जू शाह, ठीक है, बोल सकते हैं यहाँ का क्या है, एक महाजन या दुकानदार, है ना, जो क्या होता है बिल्डिंग बनाने का जो सामग्री है वो सब सप्लाई करता है। वैसे ही एक जगह ला, लालू पहलवान का नाम आएगा, तो ये लालू पहलवान का भी इसमें मुख्य रोल है। kali बाद में इसके पास ही क्या करता है, बहुत दिन तक मजदूरी करता है, ठीक है। डॉक्टर बिशन दास का नाम आएगा, जो ईसाई पादरी हैं, है ना, और ईसाई धर्म का दीक्षा देते हैं, अर्थात वैसे ही नंद सिंह है जो कि चमार ही है, हाँ, लेकिन अपने सुधार के लिए, अपने उन्नति के लिए वो पहले सिख धर्म में अपना धर्म बदल लेता है, और फिर सिख में भी जब कुछ ज़्यादा मिलता नहीं है सुविधा, तो फिर वो ईसाई धर्म में क्या है तो अपने को कन्वर्ट कर लेता है। लेकिन इतना करने के बाद भी समाज में जो उसका स्थिति है वो ज्यों का त्यों बरकरार रहता है, ठीक है। अब ये पात्रों को एक बार समराइज कर देते हैं, तो kali हो गया नायक, jyano उसकी नायिका, है ना, mangu chamar वो jyano का भाई, छज्जू शाह गांव का सेठ, है ना, वैसे ही लालू पहलवान, डॉक्टर क्या है विशन दास जो ईसाई पादरी है, मारवा kali के पिताजी हैं, वैसे ही नंद सिंह है, हाँ, जो अपना धर्म को दो तीन बार बदल चुके हैं, हाँ, और छोटे मोटे पात्र हैं जो चौधरी सब है अर्थात सेठ सब है, वो सब में भी कुछ पात्रों का नाम है। जीतू बोल के भी एक दलित लड़का का नाम आता है जिसका चौधरी लोग क्या करता है, पिटाई करता है। तो जो भी है, अब हम लोग ये कथा सूत्र को अच्छा से समझ लेंगे। कथा सूत्र अगर अच्छे से समझ में आता है तो ये आप मानिए कि धरती धन न अपना से जो भी प्रश्न पूछा जाता है आप आसानी से उसको कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे पहले ही बताया जा चुका कि ये जो उपन्यास है इसके जो रचनाकार है उनका नाम है Jagdish chandra, ठीक है। मुख्य रूप से ये पंजाबी लेखक हैं, है ना, हिंदी में तो रचनाएं की ही हैं, पंजाबी में भी ये काफ़ी प्रसिद्ध हुए थे, ठीक है। अब देख लेते हैं इसका कथा सूत्र। धरती धन न अपना उपन्यास का प्रारंभ होता है जब kali छः साल के मजदूरी के बाद कानपुर से गांव लौट रहा है।
ठीक है। गांव जब ये लौट रहा है या फिर गांव जब लौटा तो गांव में ये स्थिति है कि उसका अभी यहाँ पे कोई नहीं है, है ना। कहे कि माँ पिताजी पहले ही मर चुके हैं, सिर्फ एक चाची है, है ना, एक चाची जिनका नाम प्रतापी है। बस गांव में एक चाची ही है। तो ये क्या है, चाची के पास ही लौट के आता है, है ना। ये जब छोटा था तभी उसका माता पिता का देहांत हो चुका था, ठीक है। जो kali के पिता मारवा, वो क्या थे, एक चर्चित पहलवान थे, है ना। लेकिन जो है क्या, उनका भी क्या होता, प्लेग से उनका मृत्यु हो गया था, ठीक है। तो जो भी है, जब वो गांव आया तो बताया जा रहा है कि जो गांव के कुत्ते हैं वही भौंक भौंक कर क्या कर रहे थे, उसका स्वागत कर रहा है, है ना। लौट रहा है तो वो ये देखते हुए लौट रहा है कि पहले मानिए चौधरियों का टोला आता है, सबके अच्छे अच्छे घर, है ना, साफ सुथरी सड़कें, है ना। फिर वैसे करके आगे आता है तो उसे मंदिर दिखाई देता है, साफ सुथरा सब कुछ, ऐसे करके सब अच्छा अच्छा देखते देखते जब वो अपना बस्ती में प्रवेश करता है ना, जिसको क्या है, चमादड़ी कहा जा रहा है, माने चमारों की बस्ती, ठीक है। तो यहाँ का स्थिति वो बहुत ही क्या देखता है, बहुत ही बुरा देखता है, है ना। चारों तरफ गंदगी से भरा हुआ है, है ना, चारों तरफ गंदगी से भरा हुआ है, बदबू आ रहा है, चारों तरफ से धुआं उठ रहा है ना, एक गजब सा घुटन का माहौल उसको क्या होता है, दिखाई देता है, ठीक है। अब जबकि ये छः साल बाद कानपुर से वापस लौटा तो कुछ कमा के पैसा वैसा लेके भी आया। पहले जो अभी अभी तक जो चमारों का बस्ती है उसमें बताया जा रहा है कि एक भी कोठा पक्का नहीं हुआ है, माने एक भी पक्का घर नहीं है, है ना, सब टूटी फूटी क्या है, झोपड़ियां हैं, है ना। तो मोहल्ले की औरतें kali हैं और हंसी मजाक कर उसका क्या अजनबीपन दूर करती है, मतलब kali से सब लोग मिल घुल जाते हैं, है ना। छः साल बाद आया लेकिन गांव के लोग सब क्या होते हैं, इनसे मिल घुल जाते हैं। क्योंकि ये पैसा लेके आया है, कुछ अपना स्थिति को सुधार करके लाया है, तो गांववासी अब इसे क्या kali को बाबू कालिदास भी कहते हैं, है ना। गांववासी माने मुख्य रूप से कौन, उन्हीं के बस्ती के लोग, है ना, ये कहते हैं। अब गांव के जमीनों के जो मालिक हैं वो मुख्य रूप से कौन है, चौधरी हैं, एक दो बनिए दुकानदार भी है, है ना। वे जमीनों पर तथा घरों पर काम करने वाले दलित चमार हैं। तो गांव के जो लोग हैं तो चौधरी लोग हैं, कुछ बनिए हैं जो बिजनेस करते हैं, और जो मजदूरी करने का काम है ये यही चमार लोग करते हैं, ठीक है। और ये जो चमारों का हालत ये बहुत ही ख़राब है, क्योंकि चौधरी लोग बिना मतलब का इन्हें गाली गलौज करते हैं, जब मर्जी तब पीटते हैं, है ना। इस तरह से उपन्यास के शुरू में चौधरी हरनाम सिंह, ठीक है, उसका खेत का फसल नष्ट हो गया तो गुस्सा से आया, दलितों के बस्ती में आया और यहाँ पे जीतू बोल के एक लड़का का बिना दोष का ही क्या करता है, पिटाई कर देता है। हाँ, वो निर्दोष था फिर भी उसका पिटाई कर देता है। दुर्भाग्य तो ये है कि इस बात का कोई विरोध भी नहीं करता है, है ना, इस बात का कोई विरोध भी नहीं करता है, सिर्फ kali ही विरोध करता है ना। वो लोगों से कहता है कि अगर मेरे को ये मारता ना तो मैं उसका हाथ पैर तोड़ देता, और नहीं तो क्या बोले कि कोई विरोध भी नहीं करता है, ठीक है, ये है। वैसे ही जो mangu chamar है, तो mangu chamar कौन है, जो नायिका jyano है उसी का भाई है, है ना। तो वो भी तो चौधरी हरनाम सिंह का गुलाम बना हुआ है, जबकि उसकी बहन jyano है ना, जो कि नायिका है, वही क्या करती है, चौधरियों का विरोध करती है और ये क्या है, kali से, kali के प्रति आकर्षित भी हो जाती है, है ना। ये नायक नायिका है, आपस में इसमें क्या होता है, प्रेम हो जाता है, आगे हम लोग देखेंगे, है ना। तो kali अपने कच्चे कोठे को गिराकर उस पर पक्का मकान बनाना चाहता है। सामान्यतः यही होता है, वो शहर से कुछ कमा के लाया तो सोचता है कि अब अपना घर को क्या करेंगे, पक्का करेंगे, है ना। अब उसके लिए वो जाता है, जो बिजनेसमैन है ना, छोटू छज्जू शाह, तो छज्जू शाह के पास सलाह लेने के लिए जाता है। तो छज्जू शाह जो क्या करता है, सभी मटेरियल का सप्लाई करता है। अब ये बता देता है वहाँ पे कि अरे तुम तो मक, पक्का मकान बनाओगे, लेकिन जिस जगह पर ये तुम लोगों का बस्ती है वो जगह तो क्या है, सामलात है। सामलात माने क्या हो गया कि ये जमींदारों का ही जगह है, है ना, जमींदारों का ये साझी जगह है, सब लोग मिलके तुम लोगों को रहने के लिए दिया है, ये तुम लोगों का अधिकार का ज़मीन नहीं है या फिर तुम्हारा खानदानी ज़मीन नहीं है। जब तक तुम लोग यहाँ रहते हो तब तक ठीक है, लेकिन जब नहीं रहते हो तो ये ज़मीन किसका हो जाएगा, गांव का ही हो जाएगा, ठीक है। मतलब ये बोल के क्या करता है, kali को डराता है, है ना, kali को डराता है। हाँ, लेकिन आगे हम लोग देखते हैं कि kali डरता नहीं है, हाँ, बगावत करने के लिए तैयार भी हो जाता है कि ठीक है, आपको जो करना है कर लीजिएगा, हम तो अपना पक्का मकान बनाएंगे, है ना। ऐसे मकान बनाना आगे वो स्टार्ट भी करता है, ये अलग बात है कि उसको पूरा वो नहीं कर पाता है। लेकिन जब छज्जू शाह के पास यह सलाह लेने जाता है तो छज्जू शाह को एक मौका ज़रूर मिल जाता है कि अरे तुम्हारे चाचा ना जब जीवित थे तब तो क्या था, मुझसे उधार लिए थे, उसका ब्याज भी बहुत हो चुका है, तो इसे लौटा दो। ये बोल के वो क्या करता है, kali से वो जो पुराना कुछ उधार था या नहीं था जो भी है, एक मोटा रकम क्या होता है, kali से झटक लेता है, है ना। यही है कि उसको मौका मिल गया कि चलो इसके पास पैसा है तो अभी किसी तरह से क्या कर लो, इसको लूट लो, है ना। वैसे ही ठीक है, ये तो आ, मकान बनाने का प्रसंग हो गया, है ना, मकान बनाने का प्रसंग हो गया। वैसे ही और कई तरह का इसमें चुनौती क्या आता है, सामने आता है, है ना। जैसे अधिकतर जो चमार लोग थे कोई चौधरियों का विरोध नहीं करते थे, है ना। सिर्फ माने गिने चुने कुछ लोग हैं जो विरोध करते थे। तो पहला तो जो बोले नायिका jyano, वो थोड़ा विरोध करती थी। जीतू बोल के लड़का जो विरोध करता है, है ना। और इधर kali, यही क्या करता है, विरोध करता है। jyano का जो भाई है mangu chamar, वो तो हमेशा उलझा ही रहता है, है ना। एक बार kali के हाथ उसकी पिटाई भी हो जाती है, है ना। kali के पड़ोसी निक्कू को भी मंगू kali से लड़वाता है, है ना। तो जो भी हो, लेकिन उस बस्ती में क्या होता है, धीरे धीरे kali का प्रतिष्ठा, kali की प्रतिष्ठा बढ़ जाती है। काहे कि क्या है, पैसा वैसा कमा के लाया है, शहर से आया है, तो थोड़ा सा ज्ञान भी बढ़ा है, है ना। और साथ ही ये kali और jyano के बीच प्रेम संबंध भी विकसित होता है, है ना। ये भी एक टर्निंग पॉइंट होने वाला है, है ना। अब क्या है, kali यद्यपि चमादड़ी में पहला पक्का मकान क्या है बनवाना चाहता है या बनवाने का स्टार्ट करता है, है ना। लेकिन सभी लोग जिससे ये मकान बनवा रहा है, चाहे वो मिस्त्री हो, है ना, या फिर जहाँ से सामान ला रहा है छज्जू शाह हो, सब करने के बाद इसके साथ छुआछूत का व्यवहार लेकिन लगातार चलता ही जाता है। माने भले ही इसका आर्थिक स्थिति में कुछ सुधार हुआ हो, लेकिन बाकी लोगों का मानसिकता में कोई भी सुधार नहीं हुआ है ना। जो उसे चुभता भी है, उसे लगता भी है कि मेरे साथ ऐसा क्यों व्यवहार किया जा रहा है ना, लेकिन फिर भी होता है। वैसे ही चमार जाति के ही एक व्यक्ति नंद सिंह, है ना, ये तो क्या होता है, ये सबसे तंग आकर अपना धर्म ही परिवर्तन कर लेता है। तो पहले सिख बन जाता है, लेकिन देखा कि वहाँ भी ज़्यादा कुछ सुधार नहीं हुआ तो फिर ईसाई भी बन जाता है, है? लेकिन इतना होने के बाद भी जो छुआछूत है वो उसका पीछा नहीं छोड़ती। अर्थात लोग भले ही वो सिख हो जाए, भले ही वो ईसाई हो जाए, लेकिन लोग अभी भी उसको चमार ही समझते हैं और उसी के तरह क्या करते हैं, व्यवहार करते हैं। मंगू जो कि jyano का भाई है, वो तो kali से शत्रुता रखता ही है, है ना, लेकिन फिर भी जब चौधरी लोग, है ना, इसे अर्थात किसको, मंगू को कुत्ता चमार कहकर पुला पुकारता है ना। तो ये बात kali को लेकिन अच्छा लगता नहीं है, हाँ, बहुत बुरा लगता है, है ना। उसे लगता है कि जो भी हो, भले ही मेरे से दुश्मनी रखे, लेकिन कोई भी आदमी को कुत्ता चमार इस तरह से तो कह के नहीं बुलाना चाहिए, है ना। वहीं पर अगर उसी गांव का जो एक ईसाई पादरी है ना, जिसका नाम हम लोग पहले बोले क्या है, डॉक्टर बिशन दास, है ना, तो ये ईसाई होने के बाद भी ये छुआछूत को रोकने के लिए ज़्यादा कुछ प्रयास करते हुए दिखते नहीं हैं, है ना। kali के जो पिताजी थे, हाँ, वो भी अपने समय के क्या थे, एक अच्छे पहलवान थे, है ना। ये kali जो है ये भी क्या है, कबड्डी का खिलाड़ी है, है ना। अपने खेल का जौहर भी गांव में दिखाता है। लेकिन यहाँ पर भी क्या है, जो चौधरी लोग हैं वहाँ पे बदमाशी करता है। वही चौधरियों का ही एक लड़का हरदेव, वो जानबूझकर क्या करता है, kali का कुल्हा तोड़ देता है, है ना, कुल्हा ही तोड़ देता है, ताकि वो क्या नहीं कर सके, कबड्डी नहीं खेल सके, है ना। हाँ, लेकिन उसमें गांव का ही एक दूसरा लालू पहलवान, वो क्या करता है, हरदेव को फटकारता है, है ना, और kali का इलाज भी कराता है, kali ठीक भी हो जाता है। और आगे जाकर kali क्या करता है, यही लालू पहलवान के पास मजदूरी भी करता है, ठीक है। इधर में kali की जो चाची प्रतापी ना, जो गांव में इसका एकमात्र सहारा था ना, वो भी क्या है, बीमार हो गया और बीमार होके अंततः उसका मृत्यु हो गया, ठीक है। और यहाँ से कथा में नया मोड़ आता है। कहे कि kali के पास जो पैसा था, जो कि वो पक्का मकान बनाना चाहता था या फिर पक्का मकान बनाना शुरू भी किया था, वो पूरा नहीं हो पाया, क्योंकि उसके पास जो पैसा था उसमें से बहुत सारा पैसा चाची के इलाज में खर्चा हो गया। और जो कुछ पैसा बचा था, गहना वगैरह थोड़ा बहुत जो कुछ बचा था, तो चाची के मृत्यु के समय या उसके बाद जो लोग आए थे थोड़ा सा शोक मनाने, है ना, सहानुभूति जताने, शोक मनाने, वही घर में से जो पैसा गहना था उसको ले दे के कोई भाग गया ना। तो क्या हो गया, अब kali के पास पैसा भी नहीं रहा, है ना, ठीक है, सब कुछ उसका क्या हो गया, लूट ही गया। और अब क्या करने लगा वो, लालू पहलवान के पास मजदूरी करने लगा, ठीक है। तो इस तरह से चल रहा है। गांव में आई बाढ़, ठीक है, ये भी कथा में एक नया मोड़ लेके आता है। काहे कि अब चमारों के बीच में कुछ कुछ जागरूकता आने लगा था, है ना। ये जो kali है, जीतू है, jyano है, ये सब मिलके थोड़ा थोड़ा क्या करते हैं, सुधारते हैं ना। तो एक बार बाढ़ आता है, हाँ, बाढ़ के समय क्या है कि सबों का ज़मीन को क्या करना है, बचाना है, बाढ़ से बचाना है ना, मेड़ को ठीक करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस काम के लिए लगाया जाता है इन चमारों को। हाँ, लेकिन चौधरी लोग क्या करते हैं, ये लोगों को पैसा नहीं देते हैं, है ना, फ्री में ही काम कराना चाहते हैं। तो दो तीन दिन काम के बाद भी जब पैसा नहीं मिलता है, माने वो लोगों को मजदूरी नहीं मिलता है, तब जाके चौधरी चमार संघर्ष शुरू होता है, ठीक है। और अंततः क्या होता है, चमारों का सामाजिक बहिष्कार ही कर दिया जाता है, है ना, ठीक है। वे काम पर भी हड़ताल करते हैं, ठीक है। पादरी उसकी कुछ मदद करना चाहता भी है, लेकिन वो भी अलग-अलग तरह का शर्त कर रखता है ना, और जो उसका जो मुख्य शर्त है कि हम तभी तुम्हारा सहायता करेंगे जब तुम यीशु की शरण में आओ, अर्थात जब तुम लोग क्या बन जाओ, ईसाई बन जाओ, तभी हम क्या कर सकते हैं, तुम लोगों का मदद कर सकते हैं। तो मिला जुला के अगर देखा जाए कि वहाँ से भी कुछ ज़्यादा मदद मिला नहीं, ऐसे करके पंद्रह दिन तक चला संघर्ष। अब जब देखे चमार लोग कि किसी तरह से भी पार नहीं होने वाले हैं, बच्चा लोग अब भूखे बिलख रहे हैं, खाना मिल नहीं रहा है, तो आखिरकार वो लोग क्या करते हैं, ये संघर्ष से वापस हो जाते हैं, है ना। और बहुत ही कम पैसे पर, सिर्फ आधे दिन की दिहाड़ी पर समझौता कर लेते हैं और फिर से काम में वापस आ जाते हैं, ठीक है। वैसे ही इसी का जब अंतिम, अंतिम स्तर पर जब आता है तो अभी बताए कि kali और jyano के बीच क्या होता है, प्रेम संबंध स्थापित हो जाता है, ठीक है। अब क्या है, गांव के लोग बोलते हैं कि नहीं ये निषिद्ध है, ये होना नहीं चाहिए, हाँ? जबकि दोनों ही दोनों को प्रेम करते हैं और एक आदर्श पति पत्नी बनने का योग्यता भी रखते हैं ना। लेकिन वही जो समा-, समाज का क्या है, अलग-अलग तरह का एक क्या है कुदृष्टि, बस उसी का प्रभाव उन पर पड़ता है। लेकिन ये मानते नहीं हैं और अपने प्रेम संबंध पर कायम रहते हैं। इसी बीच क्या होता है कि jyano गर्भवती हो जाती है, हाँ, तो jyano गर्भवती हो जाने से यहाँ से फिर से एक नया मोड़ आता है। कहे कि अब उसी समाज के लोग क्या होते हैं, इन लोगों का ज़्यादा बड़ा दुश्मन हो जाते हैं और jyano के ही घर के लोग ही jyano को जहर दे के मार देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इन लोगों का जो प्रेम है, प्रेम का क्या होता है, एक मार्मिक अंत हो जाता है, है ना। kali का भी जो प्रतिष्ठा है एकदम ख़त्म हो जाता है। लालू पहलवान के यहाँ जो वो नौकरी करता था, लालू पहलवान भी उसे निकाल देता है, है ना। अब kali पड़ोस के कस्बे में जाके मजदूरी करने लगता है, है ना, ठीक है। गांव के लोग क्या करते हैं, उसको पसंद नहीं करते, है ना। इधर जो मैं बताया कि, कि jyano का तो क्या है, माने मृत्यु हो ही चुका था, है ना। इस तरह से लास्ट में जब कोई उपाय नहीं होता है तो kali क्या करता है, गांव छोड़कर भाग जाता है, है ना। तो इस तरह से ये कथा क्या होता है, बहुत ही मार्मिक दुखांत वाला ये कथा है ना, ठीक है। अत्यंत विषम परिस्थिति में गांव से ही जान बचाकर अपनी प्रेमिका की हत्या का मर्मांतिक दुख लेकर गांव से चले जाने से उपन्यास का अंत होता है, है ना। तो ये था इसका कथानक, या फिर बोल सकते हैं कथा सूत्र। इस कथा सूत्र को अगर आप अच्छे से समझ लें तो आपका इस उपन्यास से संबंधित जो भी प्रश्न आएगा आप इसको अच्छे से लिख पाएंगे, ठीक है। अब इसका एक अगला टॉपिक हम लोग देखेंगे, धरती धन न अपना, इसमें अंकित दलित जीवन के पहलू। तो जब हम लोग अभी कथानक पर चर्चा कर रहे थे तो उसमें जीवन के कुछ पहलुओं को तो हम लोग बहुत अच्छे से देखे ही ना। जैसे कि उसमें हम लोग अभी देखे कि ये उपन्यास का प्रारंभ कब होता है, जब kali क्या होता है, वापस आ रहा होता है, है ना, वापस आ रहा होता है। जब वापस आ रहा होता है तो उस समय क्या है, पूरा गांव का भूगोल का वर्णन किया गया है। अर्थात गांव में कहाँ क्या है, चौधरियों का मोहल्ला है जहाँ पे अच्छी अच्छी हवेलियाँ हैं, फिर स्कूल आता है, फिर क्या है मुंशियों का जगह आता है, है ना, जहाँ पे सारा व्यवस्था है, फिर मंदिर आता है, हाँ, जहाँ पे चारों तरफ क्या है दुकानदारों को चौबारे भी लगा हुआ है, और अंतिम में आता है चमादड़ी, अर्थात चमारों की बस्ती, जहाँ का स्थिति क्या है, गोबर की तेज बदबू है, है ना, जिसका धुआं चारों तरफ फैला हुआ है, गंदा पानी है, कीचड़ से घिरा हुआ है, है ना। और इस गली में प्रवेश करने के लिए एक पतला सा रास्ता है, है ना, सारे घर टूटे फूटे हैं, एक भी पक्का मकान नहीं है ना। तो ये इस तरह का जीवन चल रहा है ना। बीमारी का प्रकोप हमेशा लगा रहता है। यही बीमारी ही कारण है जिसके कारण kali की माँ को क्या है, प्लेग खा गई, है ना, अर्थात प्लेग से उनका मृत्यु हो गया। उनके पिताजी भी असमय क्या हो गए, मर गए। चाचा की भी हैजा से मृत्यु हो गई, है ना। मतलब यही तो स्थिति था जिस कारण छः साल पहले kali किसी तरह से भूखा प्यासा फटेहाल हालत में घर से भागकर कानपुर पहुंचा था, है ना, ठीक है। तो इस तरह के तो जीवन का पहला पहलू कि क्या स्थिति है वहाँ पे, है ना। वैसा ही तो पहला स्थिति हो गया कि गांव का उन लोगों का जो जीवन स्तर तो किस तरह से माने एकदम बिलो स्टैंडर्ड है, वो हो गया। दूसरा बात आ गया कि बीमारियों का प्रकोप, है ना, खूब बीमारियों का प्रकोप चलता है, कहे कि पूरा गंदा है बस्ती, इलाज उलाज का सही से व्यवस्था नहीं है, ठीक है। अब आर्थिक स्थिति का अगर बात करें तो ये जान सकते हैं कि इतनी गरीबी है, जब kali के पास उसकी चाची देखती है कि दस रुपया से कम वाला तो कोई नोट ही नहीं है, जो भी है वो बड़ा वाला नोट है, तो चाची को तो बड़ा आश्चर्य होता है। कभी तो उसे ये, ये भी लगता है कि कहीं kali चोरी करके तो नहीं लाया। अर्थात यह है कि उन लोगों का आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब है। थोड़ा भी अगर ज़्यादा पैसा किसी के पास आ जाता है तो उन लोगों को तो बड़ा आश्चर्य होता है, ठीक है, ये हालत है। उसके बाद अगर बात करें कि जैसे उसी गांव का दूसरा दूसरा मोहल्ले का बात करें ना, तो उस मोहल्ले से इस मोहल्ले का तुलना किया जाए तो एकदम क्या है कि आकाश ज़मीन का अंतर मिलेगा, है ना। कहाँ दूसरे यहाँ पे क्या है हवेली है, अच्छा अच्छा घर है, और यहाँ जाइए तो एकदम घर के बाहर ही एकदम क्या है कूड़े कचरे का ढेर लगा है, ठीक है। अगर औरतों का बात करें तो उन लोगों का जो पोशाक आशाक है एकदम क्या है माने मैले कुचले फटे पुराने, है ना, यही सब उन लोगों का पोशाक है। बच्चे भी नंग धड़ंग घूम रहे हैं, नाक सुड़सुड़ाते हैं, है ना, ठीक है। कम उम्र में शादियां हो जाती है, ये भी सामाजिक रूढ़ी है ना। सामान्यतः जो चमार परिवार है कम उम्र में ही शादी हो जाता है, है ना। जब kali वापस आता है तो kali को तो लगता है कि उसके उम्र का सिर्फ वही बच्चा है जिसका शादी नहीं हुआ है, बाकी सबका तो उसके उम्र का शादी हो ही चुका है। दलित परिवारों में बच्चे भी काफ़ी संख्या में पैदा करते हैं लोग, है ना। अर्थात खाने उने का ठिकाना नहीं है, बच्चे को पालने का कोई हिसाब नहीं है, लेकिन बच्चों की संख्या बहुत ज़्यादा है, ठीक है, ये है। सामान्यतः धर्म का बात किया जाए तो दलितों में धर्म का ज़्यादा उतना ज़्यादा महत्व तो नहीं है, लेकिन अपने जीवन स्थिति को सुधारने के लिए कुछ लोग क्या करते हैं, धर्म परिवर्तन भी करते हैं। जैसा कि इसमें हम लोग देखते हैं क्या, एक व्यक्ति नंद सिंह ना, जो क्या करता है, पहले क्या बन जाता है, सिख बन जाता है, फिर सिख से ईसाई बन जाता है, लेकिन इतना कुछ करने के बाद भी उसका जो सामाजिक स्थिति है तो सामाजिक स्थिति में ज़्यादा परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है, ये है। उसके बाद क्या है, दलित समाज में कुछ क्या है सामाजिक रूढ़ियाँ भी है, हाँ, जो जिसके कारण क्या होता है, बहुत सारा दुख आता है, है ना। जैसे कि यहाँ पर kali और jyano के बीच का बीच में तो ऐसे कोई रिश्तेदारी, सीधी सीधी कोई रिश्तेदारी नहीं था, दूर का रिश्तेदारी थोड़ा बहुत था, लेकिन फिर भी उस टोले के लोगों ने उनके बीच का विवाह संबंध को स्वीकार नहीं किया, है ना। भले ही दोनों में ही आदर्श दंपत्ति बनने का गुण था, लेकिन होने के बाद भी लोगों ने क्या नहीं किया, उसको स्वीकार नहीं किया, है ना। उसी तरह से अगर देखें तो इसमें Jagdish chandra ने दलित जीवन के कुछ अन्य पहलुओं को भी क्या है, चित्रित किया है और मूल रूप से जो क्या है, समाज आर्थिक जीवन को चित्रित किया है, अर्थात सामाजिक जीवन और आर्थिक जीवन को, है ना। जैसे कि ये नंद सिंह, हाँ, नंद सिंह का जो क्या है अपना धर्म परिवर्तन कर चुका है, बता रहा है ये ना एक स्वतंत्र अपना माने बिजनेस करता है, जूता बनाने का काम करता है, हाँ, लेकिन कुछ पैसा भी कमाता है, लेकिन जो नहीं मिलता है वो क्या, सम्मान फिर भी नहीं मिला, उसको चमार ही लोग क्या करता है, मानता है। उसके बाद ये स्थिति है कि गांव के जो ये चमार लोग हैं, तो एक तो पूरी पूरी ज़मींदारों के ज़मीन पर क्या है, मजदूरी करने के लिए आश्रित है, हाँ, उन लोगों को कम्मी भी कहा जाता है, चूँकि ये काम करता है, मजदूरी करता है, तो कम्मी नाम से भी इन लोगों को बुलाया जाता है। अभी के समय में जैसा है क्या कि मानो मानिए आठ घंटा कोई काम करता है तो उसके लिए कोई एक मजदूरी निर्धारित है, लेकिन उन लोगों के लिए कोई पारिश्रमिक भी क्या नहीं था, निर्धारित नहीं था। ये जो चौधरी लोग क्या है, अपने मर्जी से थोड़ा बहुत पैसा देते थे, है ना। यानी बोला जाए तो जो अर्ध गुलामों की स्थिति है, यही स्थिति उन लोगों का था, है ना। जो दलितों की स्त्रियां थी, ये भी जमींदारों के घरों में काम करती थी, वहाँ भी शोषित होती थी, यहाँ तक कि उसका यौन शोषण भी होता था, ठीक है। तो ये तो था स्त्री मन स्थिति, है ना। वैसे ही अगर क्या है आ, देखें आगे तो एक बार आता है हरनाम सिंह बोल के चौधरी, है ना, और ये आके क्या करता है, एक बार गांव में जीतू बोल के एक निर्दोष लड़का को पीटने लगता है ना। तो उसको पीटता है, लोग उसको पीटते हुए देखता है, लेकिन कोई विरोध नहीं करता है। एक आध ही है जिसके मन में थोड़ा सा विद्रोह आता है, जिसमें से एक kali होता है, एक jyano होती है, है ना। तो इस तरह से ये कंडीशन है, माने लोग क्या है, अपने अधिकारों के लिए थोड़ा बहुत भी क्या नहीं है, जागरूक नहीं है, है ना। वैसे ही चौधरी हरनाम सिंह अपने जाति अहम की तुष्टि के लिए अमानवीय पद्धति का प्रयोग करता है। सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक शोषण संस्थाओं का निर्माण इसी उद्देश्य से किया गया है ना। ये जो हम लोग अलग अलग संस्था का बात बोलते हैं, बस ये सब का सीधा सीधा उद्देश्य है कि ये धर्म के टोटके लगाओ, हाँ, जन्म और मृत्यु के कर्म सिद्धांत को बताओ, और ये सब बता के किसी भी तरह से हो इन दलितों का मानसिक और शारीरिक क्या किया जाए, शोषण किया जाए, यही एकमात्र उद्देश्य रहता है, है ना। माने किसी तरह से भी इन लोगों को क्या करके रखा जाए, डरा के रखा जाए, यही एकमात्र उद्देश्य है। वैसे ही कई तरह की यंत्रणाएं भी दी जाती है ना, शारीरिक यंत्रणाएं, मानसिक यंत्रणाएं, है ना। इस तरह से हाँ इतना ज़्यादा टॉर्चर किया जाता है कि बोला जा सकता है कि उन लोगों को एकदम पंगु ही बनाया जाता है, हाँ, ताकि क्या नहीं कर पाए, वो किसी तरह से भी विरोध नहीं कर पाए, है ना, वो विरोध नहीं कर पाए, ठीक है। जब क्या होता है, kali छः साल रहकर वहाँ से वापस आता है, कानपुर से वापस आता है, है ना, और अपना पक्का मकान बनाना चाहता है, तो यहाँ भी देखिए दुर्दशा कि उसकी चाची खुद ही डरती है, है ना, चाची खुद ही डरती है और ये सोचती है कि हम लोगों का स्थिति ना इसी में ठीक है, अब ये सब करोगे तो चौधरी वगैरह का क्या हो गया, नज़र में और पड़ जाओगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, और भी दिक्कत हो जाएगा। ये भी देखिए उसका जीवन का पहलू। फिर जब आता है, फिर भी ये ठान ही लेता है कि नहीं हमको घर बनाना ही है, पक्का मकान बनाना ही है, तो फिर छज्जू साहब फिर एक ये आरोप लगा देते हैं कि ये ज़मीन जो है ये तो क्या है, सामलात है, और सामलात माने गांव का ज़मीन है, माने ज़मींदारों की साझी ज़मीन है, ठीक है, ये सिर्फ तुम लोगों को रहने के लिए दिया गया है, जब तक यहाँ पे रहते हो रहो, जब नहीं रहोगे तो ये गांव का ज़मीन है, गांव का ही रह जाएगा, है ना, ठीक है। तो इस तरह का बात बताया जाता है। तो ये बताया जाता है कि उन लोगों का स्थिति क्या होता है, बहुत ख़राब है। जिस ज़मीन पे वो लोग क्या है बरसों से रह रहे हैं, जिस जगह पे रह रहे हैं, अब बताया जाता है कि वो जगह भी उसका नहीं है, है ना। इसीलिए बहुत सारे ऐसे लोग हैं उनमें से जो सोचते हैं कि ये लोगों से ज़्यादा बगावत करने से कोई फ़ायदा है नहीं, उससे बढ़िया है कि डर डर के ही अपना ज़िंदगी गुजारा जाए, ठीक है। तो इस तरह से देखने के बाद ये स्पष्ट होता है कि गांव के कुछ ही लोग थे जो इन शोषकों का क्या है, सामना करना चाहता है ना। तो ये जो इनके लेखक हैं Jagdish chandra, पूरे उपन्यास में यही चौधरी दलित संघर्ष को ही अंकित करता है, जिसकी चरम सीमा क्या हुआ, जो बाढ़ के समय का बात हुआ ना, उसके बाद कि दलित खेत मजदूरों द्वारा दिहाड़ी न दिए जाने के विरोध में क्या करना, हड़ताल करना, बदले में चौधरियों द्वारा दलितों का सामाजिक बहिष्कार करना, है ना, और सारा संघर्ष दलित जीवन की त्रासदी को रेखांकित करता है, है ना। तो इस तरह से ये लगभग क्या है, अंतिम चरण में पहुंच जाता है ये उपन्यास, जहाँ पे क्या हो जाता है, jyano की हत्या कर दी जाती है, है ना, और kali को अंत में फिर से गांव छोड़ के क्या होता है, भागना पड़ता है, है ना। तो इस तरह से ये उपन्यास को आगे बढ़ाया गया है या समाप्त किया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी इकाई का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक रह गया, दलित जीवन की त्रासदी के संदर्भ में धरती धन न अपना का महत्व, ठीक है। इस पर हम लोग अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर सकते हैं, साथ ही अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।